नमस्कार, आप देख रहे हैं DD Bihar, मैं हूं कौशलेंद्र। आज बात भारत नेपाल मैत्री संबंधों की। हालांकि दोनों देशों के संबंधों के पीछे दोनों के हित छिपे हैं और किसी भी देश के लिए उसके पड़ोसी से संबंध उसके कूटनीतिक पहल पर निर्भर करता है। हालांकि जैसा आपको देखने में आ रहा है कि भारत के प्रधानमंत्री लगातार सिर्फ पड़ोसियों से ही नहीं बल्कि दुनिया के शक्तिशाली देशों से भी संतुलन बनाने में अपने आप को काफ़ी सक्षम महसूस कर रहे हैं और उनकी, उनका लोहा दुनिया मान रही है। भारत मैत्री संबंधों को लेकर के वर्तमान में क्या स्थिति है, किस तरीके से पहल की जा रही है, हमारे खास अतिथि बिहार बीजेपी के प्रवक्ता निखिल आनंद, जो वरिष्ठ पत्रकार भी हैं, उनसे हम इस संबंध में बात करेंगे कि वर्तमान दौर में भारत नेपाल मैत्री संबंधों की स्थिति क्या है। हालांकि प्रधानमंत्री के द्वारा लगातार नेपाल के हितों और भारतीय हितों को देखते हुए दोनों के दोस्ती को मजबूत करने की पहल की जा रही है। हमारे साथ निखिल आनंद जी हैं। निखिल जी, यूं तो प्रधानमंत्री अमेरिका से लेकर रसिया तक को साध चुके हैं, चाहे यूरोपियन कंट्री हो, लेकिन भारत के ठीक बगल में एक तो नेपाल है और दूसरा चीन भी है, पाकिस्तान भी है, बांग्लादेश भी है। तो चाइना से तो सामरिक संघर्ष चलते रहता है, द्वंद्व चलते रहता है, उसमें भी अपने कूटनीतिक से, कूटनीतिक पहल से प्रधानमंत्री लगातार कोशिश करते हैं कि चाइना को दो डेग पीछे हटाएं। भारत नेपाल मैत्री संबंधों को लेकर के लगातार प्रयासरत हैं, चूंकि वहां राजनीतिक अस्थिरता है। इस स्थिति में संबंधों को बनाए रखना भी एक बड़ी सियासी और कूटनीतिक पहल है। आप इसको किस नज़रिए से देखते हैं कि प्रधानमंत्री इसमें कहां तक और कैसे राजनीतिक और कूटनीतिक पहल कर रहे हैं?
देखिए, नेपाल और भारत का एक अन्योन्याश्रय सामाजिक संबंध रहा है। राजनीतिक संबंध तो बाद में हुए और पुराने काल में जो समुद्रगुप्त का जो राजशाही का दौर था, तो उस वक्त नेपाल और भारत सभी एक थे। और जब अंग्रेजों का काल आया, उसके बाद ये राजनीतिक पहलू उभर कर आए कि अंग्रेज जो शासन था उस दौर में अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश और ये एक अलग-अलग एक जो सेक्ट तैयार हुए, बंगाल बिहार का विभाजन और कई सारी चीज़ें हुई डेवलपमेंट।
जी।
और नेपाल का स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, हिमालय की तराई में है, चीन और भारत के बीच का एक बफर स्टेट है।
और भारत के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। भारत के जितने पड़ोसी देश हैं, अगर उसमें कहें तो बेटी रोटी और खून का रिश्ता अगर किसी से रहा है तो नेपाल से रहा है, खास तौर से।
का संबंध नेपाल से नेपाल
पौराणिक काल में जाएं तो श्रीलंका और दूसरे संबंधों का विस्तार हम देख सकते हैं इंडोनेशिया तक, लेकिन नेपाल हमारी बेटी रोटी के रिश्ते जैसा है।
देशों से रहा जी जी जी।
और नेपाल इसीलिए खास तौर पर महत्वपूर्ण है कि बदलती परिस्थितियों में नेपाल कितना अपना है। तो चूंकि भारत पर अब दुनिया की नज़र है, भारत के कई व्यापारिक प्रतिद्वंदी भी हैं, सामरिक प्रतिद्वंदी हैं, और जो भौगोलिक राजनीतिक परिस्थितियों में जो कई प्रतिद्वंदिता का भाव जो इस क्षेत्र में, जो आ, समुद्री क्षेत्र में और आसपास उभर रहे हैं, चीन एक प्रमुख प्रतिद्वंदी बनकर उभरा है।
प्रतिद्वंदी के जी
ऐसे में भारत ने नेपाल के साथ रिश्तों को बखूबी निभाने का काम किया है। आप देखें तो देउबा जी प्रधानमंत्री बनते हैं, सबसे पहले भारत आते हैं। ओली जी प्रधानमंत्री बनते हैं, भारत आते हैं। प्रचंड कमल दहल अभी जून में वो भारत आए।
प्रचंड बनते हैं,
और जिस तरीके से यहां समझौते हुए कई महत्वपूर्ण, वो भी महत्वपूर्ण है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब 2014 में प्रधानमंत्री पद की शपथ लेते हैं तो तीन महीने के भीतर वो भी नेपाल जाते हैं।
नेपाल जाते हैं।
ये बातें एक पृष्ठभूमि में बहुत ही महत्वपूर्ण है।
आ, जिन बातों को हम समझना चाह रहे हैं कि नेपाल से हमारा सियासी, कूटनीतिक और उससे ज़्यादा कहीं सामाजिक संबंध है। तो देउबा जब यहाँ आए थे, उसके बाद प्रधानमंत्री ने एक रेल लिंक का उद्घाटन किया, 132 के भी ट्रांसमिशन के जो विद्युत का जो ये था उसका उद्घाटन किया, उसके बाद रामायण सर्किट का उद्घाटन किया। तो पहल तो लगातार की जा रही है। हम जिस बात पे जोर भी दे रहे थे कि चूंकि राजनीतिक अस्थिरता वहाँ रही है, इस बीच में भारत के द्वारा लगातार सियासी और कूटनीतिक पहल कर जिसमें दोनों के हितों का संरक्षण हो और हमारी सियासत भी चलती रहे, इसमें प्रधानमंत्री का रुख बहुत ही बेहतर रहा है।
जी। जी।
दूसरी सबसे बड़ी बात जो आपने कहा कि धार्मिक और सांस्कृतिक पहल जो है, आप बाहर के देशों में भी देखेंगे तो संस्कृति पे खासकर विशेष बजट होता है।
जी।
हमारे प्रधानमंत्री का भी इस मामले में कहीं ना कहीं जो बाहर भी गए तो अपना एक वेशभूषा है या प्रवासी भारतीयों को लेकर के जिस तरीके से उन्होंने पूरे वर्ल्ड में एक मानदंड स्थापित करने का किया, वो भी बहुत काबिल तारीफ है। लेकिन हम बगल का पड़ोसी देश है और वहाँ आना जाना प्रतिदिन लाखों लोगों का वहाँ से है। तो देउबा हो गए, अभी तो प्रचंड भी आए थे। आप रामायण सर्किट को किस नज़रिए से देखते हैं कि रामायण सर्किट ठीक है, आपने रेल लिंक का उद्घाटन तो हो गया, लेकिन रामायण सर्किट का जुड़ाव वहाँ से भी है और यहाँ से भी है। बीच में एक प्रधानमंत्री जी ने वहाँ के कुछ रा, रा, भगवान राम को लेकर के ऐसा, लेकिन बाद के लोगों ने उसको बड़ा स्थापित करने का प्रयास किया और स्वयं जब देवबा आते हैं तो वो बनारस भी जाते हैं।
जी।
तो इसको किस नज़रिए से देखते हैं? धार्मिक और सांस्कृतिक पहल इन दोनों देशों के बीच दोस्ती को कितना मजबूत करता है?
देखिए, ये जो बेटी रोटी के रिश्ते और सामाजिक रिश्ते हैं, इसमें धार्मिक और सांस्कृतिक पहलू तो सबसे महत्वपूर्ण है।
जी।
अब रामायण सर्किट बिल्कुल महत्वपूर्ण तो है ही। राजा जनक का राम जी से जो संबंध है, अयोध्या से जो संबंध है, तो जनक नंदिनी सीता हम सबकी है।
जी।
सीतामढ़ी है हमारे पास, अयोध्या है, तो कहीं ना कहीं जनक तक, राजा जनक की पृष्ठभूमि तक हम पहुंचने की जो हमारी कवायद है, तो एक रेल लाइन और सड़क मार्ग तो उसमें महत्वपूर्ण है ही।
जी।
इसमें बौद्ध सर्किट भी बहुत महत्वपूर्ण है, लुम्बिनी से बोध गया तक। और बिहार, मैं कहूं कि भारत और नेपाल के रिश्तों में बिहार की बड़ी खास भूमिका है कि वहां के छात्र और वहां के लोग जब भी भारत में जो शिक्षण के लिए आते हैं या फिर स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए आते हैं, तो भारत में भी उनको भारत के नागरिक की तरह सम्मान है। कभी किसी नेपाल के नागरिक को किसी विदेशी की तरह भारत में ट्रीट नहीं किया गया और हम लोगों ने उस नजरिए से कभी नहीं देखा।
ट्रीट नहीं किया, हाँ, उस तरीके से ट्रीट नहीं किया।
आप भारत के देखें तो सामाजिक परिवेश में काम करने वाले कामगार के तौर पर या पहाड़ी क्षेत्र उत्तराखंड में या कहीं भी आप देखें तो नेपाल के लोग और गोरखा समुदाय खास तौर से वो जी पुलिस में हमारा तो गोरखा बटालियन भी है और गोरखा रेजिमेंट भी है, तो हमने उनको प्रश्रय दिया है।
वो तो बजाबता है यहाँ पुलिस में भी आप देखेंगे। जी।
और ये देखें कि पूरे उत्तर पूर्व में नेपाल की पुरानी विरासत से जुड़े लोगों का की एक आबादी रहती है जो सभी राज्यों में निवास करती है।
हम्म,
तो भारत में भी एक नेपाल बसता है और नेपाल में भी एक बड़ा भारत बसता है। और ये जो दोनों के बीच एक अनुनाश्रय संबंध बनाता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है।
जी।
देखिए, एक बात से मैं जोड़ना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री जी ने दो महत्वपूर्ण जो करार किए अभी, तो उसमें अगले दस सालों में जो ऊर्जा के क्षेत्र में जो महत्वपूर्ण जो काम हुए कि भारत वहां से बिजली आयात करेगा और नेपाल को आर्थिक तौर पर हम लाभ पहुंचाने के लिए जो भी हो सकता है वो कर रहे हैं।
जी। जी।
प्रधानमंत्री जी ने एक विजन दिया है भारत नेपाल संबंधों के बीच, हाईवे, आईवे और ट्रांसवे।
जी।
तो हाईवे आईवे और ट्रांसवे, इन तीनों के थ्रू हमारा संबंध जो नेक्स्ट जनरेशन रिलेशनशिप वो हम मजबूत करने की पृष्ठभूमि रख रहे हैं। और इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री जी ने नए दर्शन के साथ इसकी शुरुआत की है अपने दौरे।
हाईवे तो सड़क हो गया, ठीक है, हाईवे,
जी जी। देखिए, जो टेक्नोलॉजी माध्यम से जुड़ जुड़ेगा और ट्रांसवे ट्रांसपोर्टेशन का ट्रांसपोर्टेशन का हमारा है और उसी में बिजली ले सकते हैं।
अच्छा, टेक्नो IT, IT का, IT का हो गया
ट्रांसपोर्टेशन की बात आती है तो उसमें रेल, सड़क मार्ग और दूसरे और जितने तरह के पहलू हो सकते हैं उन सारे पहलुओं में भारत और नेपाल के बीच एक दूसरे से जुड़ाव है।
जी,
जो भारत की सीमा है और नेपाल की सीमा है, ये ऐसी सीमा है जहां कहीं आपको पासपोर्ट की जरूरत नहीं होती, वीजा की जरूरत नहीं होती।
नहीं होती।
और दूसरी बात कि जब हम नेपाल जाते हैं तो जैसे हम अयोध्या जाते हैं
वैसे ही काठमांडू जाते हैं, पशुपतिनाथ का जी जी,
वैसे काठमांडू जाते हैं तो पशुपतिनाथ के दर्शन करते हैं। तो ये जो भाव भावना है तो हमें नेपाल और भारत को मुझे लगता है कि आने वाले समय में और प्रगाढ़ करेगा। भारत के लोग जो वहां हैं मधेसिया समाज के, उनके कुछ ग्रीवांसेज हैं वो राजनीतिक तौर पर, तो मुझे लगता है कि नेपाल की सरकार आने वाले समय में जो बड़े फलक पर देखते हुए वस्तु स्थिति को वहां पर उनको सही से उनके ग्रीवांसेज को जरूर एकोमोडेट करेगी। और भारत तो हमेशा से नेपाल के लिए खड़ा रहा। जब भूकंप आया था तब नेपाल ने उनके, आ, उनके पुनर्स्थापन में, पुनर्निर्माण में भारत ने पूरी भूमिका निभाई है।
उस समय भी सहायता, कोरोना काल जैसे, कोरोना काल के समय भी जी,
कोविड में भी, कोविड में भारत ने जो बड़ी सफलता प्राप्त की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने डेढ़ सौ करोड़ लोगों को डबल वैक्सीनेशन कराकर, अब तो बूस्टर डोज भी हम लोगों ने कराया बड़े हद तक।
हाँ जी,
अब ऐसे में नेपाल को भी हमने अपना समझकर हमने कंट्रीब्यूट किया वैक्सीनेशन। और जी जी बिल्कुल
नहीं, यहाँ तो कई देशों को वैक्सीनेशन गया, नेपाल तो चूंकि उससे सामाजिक और सांस्कृतिक संबंध है, इस वजह से खास तौर पे प्रधानमंत्री जी का वहाँ विशेष ध्यान है और वो लगातार इन चीज़ों को करने में जुटे हैं।
जी
और आ, पिछले ही साल उसका परिणाम भी सामने आ रहा है कि जयनगर कुर्था
जी
लिंक रेल लाइन का भी उन्होंने उद्घाटन किया है।
बहुत ही महत्वपूर्ण है। जी
ये कैसे हमारे संबंधों को और मजबूत करता है? जैसे आपने कहा ना कि हाईवे, आईवे और ट्रांसपोर्टेशन, टाईवे।
जी देखिए है क्या कि नेपाल के लोगों की भी बड़ी इच्छा होती है कि वो बनारस जाए और वहाँ जो भगवान शिव का जो बड़ा कॉरिडोर नरेंद्र मोदी जी ने बनाया है, तो मैं तो इसको जोड़ता हूं कि बनारस से पशुपतिनाथ, काठमांडू टू बनारस, ऐसी बसें भी चले अब जनकपुर से अयोध्या इस तरह की बसें चले, भविष्य में ये दर्शन हम लोग प्रस्तुत कर सकते हैं।
जी, हाँ हाँ हाँ, पशुपतिनाथ, जी जी जी, अच्छा, वो तो है
और हमारा जो टूरिज्म है धर्म और संस्कृति के रास्ते से, उसी कारण से और प्रगाढ़ होगा। तो इस तरह की जो ट्रांसपोर्टेशन की जो नए प्रयोग हो सकते हैं और बेहतर हो आवागमन। आवागमन तो भारत और नेपाल इतना सहज है कि कोई भी अपनी गाड़ी उठाकर नेपाल पहुंच सकता है।
हाँ, कोई भी जाता है। और उससे बड़ा ये ये संबंधों के को आधार, संबंधों का आधार मजबूत होने के पीछे सबसे बड़ा कारण है कि यहाँ का जो बहुसंख्यक समाज है, उस वो जो जिस संस्कृति और रहन सहन के स्तर को अपनाता है, वही सेम चीज़ वहाँ है और उसमें बहुत कुछ अंतर नहीं है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपने कहा ना कि बेटी रोटी का संबंध है, तो जिस देश से बेटी रोटी का संबंध हो, बीच बीच में कई चीज़ें आ जाती हैं। इसी तरीके से एक चीज़ और प्रधानमंत्री जी ने किया था पिछले साल कि उन्होंने रुपए स्पेशल तौर पे लॉन्च किया था।
ये बहुत बड़ी बात है। आ, देखें तो अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में ये हमारा भारतीय जो पैसा है रुपए, इसका नेपाल में सीधे सीधे तौर पर स्वीकार किया जाना।
जी।
नेपाल एक इंटरनेशनल टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, हिमालय की तराई का क्षेत्र होने के कारण वहां पर अंतर्राष्ट्रीय टूरिज्म का एक हॉटबेड है।
जी।
लोग आते हैं, दुनिया भर के माउंटेनियर्स आते हैं, उसका टूरिज्म से रेवेन्यू कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा है।
जी।
और ऐसे में भारतीय रुपए का वहां स्वीकार किया जाना सीधे सीधे तौर पर, यह बहुत बड़ी बात है कि भारत के नागरिक नेपाल घूमते वक्त अपने को किसी दूसरे देश में महसूस नहीं करते, नहीं कर सकते।
नहीं करते।
और भारत और नेपाल के बीच छोटे मोटे जो सीमा को लेकर के, जो सीमांकन को लेकर के कई बार सवाल उठते हैं मीडिया में, तो मुझे लगता है कि हाल के दिनों में प्रधानमंत्री जी और नेपाल के प्रधानमंत्री जी की जो बात हुई है उसमें सभी पहलुओं पर बात हुई है। सात सूत्री जो समझौता हुआ है तो उसमें कई पहलू उभर कर आए हैं। और भारत और नेपाल के बीच जो एक हमारा महत्वपूर्ण पहलू है, इसको मैं फिर से याद करना चाहूंगा कि प्रधानमंत्री जब नेपाल गए थे, प्रधानमंत्री चौदह में बनने के बाद पहली बार नरेंद्र मोदी जी नेपाल गए, तो भारत के संसद में ऐसे उनका स्वागत हुआ, स्टैंडिंग ओवेशन जो उनको मिला, और मोदी मोदी तो लगा कि वो किसी नेपाल की के संसद में नहीं जा रहे हैं, भारत की संसद में वो पहली बार प्रवेश कर रहे हैं।
जी। जी। हम्म हम्म। हम्म
तो ये जो भाव और भावना और इतना प्रधानमंत्री जी के लिए उद्गार, और भारत के प्रधानमंत्री जब भारत के लिए संबोधित करते हैं तो नेपाल के लोग भी उसको सुनते हैं।
जी।
आप देखें तो सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर प्रधानमंत्री जी को जितना मेंशन किया जाता है, कोट किया जाता है, उसमें बड़ी संख्या हमारे नेपाल के लोग की भी होती है।
जी।
तो नेपाल और भारत कहीं से भी अलग नहीं है। स्ट्रेटेजिक तौर पर एक अलग देश है, लेकिन वो हमारा ही एक अंग है, यूँ कहें तो हमारा दिल है। यही है हिमा, हिमालय की तराई में वो हमारी नज़र है जिससे दुनिया को हम देखते हैं और कम से कम नेपाल में बैठकर चीन को बेहतर हम देख सकते हैं।
देख सकते हैं। और वो हमारी मतलब सामरिक मजबूती के लिए नेपाल से हमारे जो संबंध है उसको मजबूती देना काफ़ी बेहद अहम है।
ये बात है। जी।
हालाँकि बीच के दौर में कुछ ऐसा हुआ था कि काला पानी, लिपुलेख और कुछ एक और जगहों को लेकर के नक्शा वगैरह को प्रचारित करने की कोशिश की गई थी, जो प्रधानमंत्री के पहल से और वहाँ के जो प्रधानमंत्री आते हैं उसके बाद से इन सारी चीज़ों में बदलाव आने लगा है।
जी।
सबसे बड़ी बात है कि हम खास करके ये बिहार के लोग देख रहे हैं, बिहार का ये दूरदर्शन डीडी न्यूज़ है बिहार, तो बाढ़ को लेकर के कई चीज़ें जो आती हैं नेपाल से उधर से, तो इसको किस नज़रिए से कुछ ऐसा है जिसे सुलझाने की कोशिश की जा रही है प्रयासरत?
जी। जी। देखिए, जो भारत और नेपाल के बीच और कहें तो पूर्वांचल, इसमें उत्तर प्रदेश को भी हम साथ ले सकते हैं।
हाँ हाँ,
ये तीन राज्य हैं जो नेपाल
मैं आपको बता दूँ कि हाल फिलहाल में मैंने एक आलेख भी पढ़ा था कि वहाँ के उत्तर, आपने उत्तर प्रदेश की बात की और पूर्वांचल की बात की, तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के भी संबंध वहाँ के राज राज परिवार से और प्रधानमंत्री से काफ़ी अच्छे हैं।
जी। जी। हाँ, और ऐसे में निश्चित तौर पर एक भारत नेपाल के बीच जल संसाधन को लेकर के कुछ ना कुछ एक काम करने की जरूरत है।
जी
बिहार की जनता भी महसूस करती है, नेपाल की जनता भी। और मुझे लगता है कि जो वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट, हालाँकि बिजली के क्षेत्र में बहुत ही भारत के सहयोग से नेपाल में भी प्रगति हो रही है, लेकिन उसकी संभावनाएँ अपार है।
जी।
अगर उसका वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट प्रॉपर हो तो मुझे लगता है कि पूरा नेपाल और पूरे उत्तर भारत की बिजली समस्या का समाधान हम कर सकते हैं, जो कि बाढ़ के कारण तबाही भी होती है, बर्बादी भी होती है, जल संसाधन का उचित संचयन भी हम नहीं कर पाते हैं।
हालाँकि हाँ, हालाँकि निखिल भाई जैसा जी।
ये बड़ा टास्क है जिसको बड़े दिल के साथ और करने की ज़रूरत है। कई बार बिहार की सरकार, जो सरकारें होती है पक्ष विपक्ष में एक दूसरे पर जो सवाल उठाती हैं, तो इसमें जल संसाधन का मसला उभर कर आता है। तो इसको एक करने की ज़रूरत है जो बिहार की जनता भी, उत्तर प्रदेश में आम जनता जो बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में है उत्तर बिहार में, इसको महसूस करती है।
बाढ़ग्रस्त हैं और उससे हमें उत्तर बिहार में काफ़ी हमें मतलब हानि होती है, जिसका और इस पे तो लगातार बातचीत चल रही। हालाँकि आपने कहा कि वाटर रिसोर्स को लेकर के अगर उसका उपयोग हो, इसके इसके लिए सरकार भी अपने तरीके से प्रयासरत है, क्योंकि पहाड़ी इलाका है, दुरूह इलाका है और उसका उस समस्या का समाधान एक बड़े पैमाने पे दो देशों की बात है।
जी।
हालाँकि चीन के द्वारा लगातार रोटी सेकने की कोशिश की जाती है, लेकिन उस भारत के कूटनीतिक पहल से आ, उसको लगातार धीरे धीरे दूर करने का प्रयास भी किया जा रहा है।
जी, बिल्कुल बिल्कुल।
जिस बिजली की बात और वाटर रिसोर्सेज की बात आप कर रहे हैं, उसमें भी मुझे लगता है कि कुछ समझौता हुआ है जो बांग्लादेश से भी उसका जुड़ा हुआ है, संभवतः कोई समझौता हुआ है जो
काफी बड़े काम हो रहे हैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये ये बड़े काम हो रहे हैं। देखिए, भारत और नेपाल के बीच जो संबंध है उसमें अगर देखें तो किसी को अगर थोड़ा कष्ट जैसी संभावना होती है तो चीन को होती है। और अर्थव्यवस्था के स्तर पर हमने जो विस्तार किया है, भारत और नेपाल के बीच का आयात निर्यात वो करीब लाख करोड़ के ऊपर पहुंच गया होगा। और जिस तरीके से भारत ने वहां पर उसको अपना समझते हुए चुनौतियों में नेपाल को हमने थामा है, वहां पर पुनर्निर्माण, जो रिकंस्ट्रक्शन के पहलू, जो शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, जो हमारे जो वहां पर ट्रीटीज साइन हुए हैं, बिजली के क्षेत्र में हुए हैं, और जिस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन में तो भारत तो सेल्फ सफिशिएंट अब हो गया है।
बिजली के क्षेत्र में जी, सेल्फ सफिशिएंट जी,
तो भारत अब जिन क्षेत्रों में सक्षम हो गया है, भारत तो अपनी चीजें शेयर करने वाला देश है। हम मालदीव के साथ भी शेयर करते हैं, नेपाल के साथ भी शेयर करते हैं। हम तो श्रीलंका में जो आर्थिक चुनौती आई थी उस दौर में हमने श्रीलंका के लिए भी सोचा, बांग्लादेश के लिए भी सोचा। तो ये भारत एक ऐसा देश है, दुनिया का सबसे उदार देश है, जिसने सिर्फ अपने स्वार्थ में कुछ नहीं किया। भारत ने कभी भी हेजेमनिक टेंडेंसी, जो विस्तारवादी नीति है, उसका कहीं भी एक्सप्रेस नहीं किया। हम बड़े ही उदार भाव के साथ सबको वसुधैव कुटुंबकम की भावना से, और प्रधानमंत्री जी ने जिस तरीके से दुनिया के फलक पे अपना वजूद स्थापित किया है, एक नेतृत्व के स्तर पर, नेता के तौर पर, जी ट्वेंटी का अगुआ बनने का काम भारत ने किया है। तो ऐसे में भारत की ओर दुनिया के देश ही नहीं देख रहे हैं, नेपाल तो निश्चित तौर पर देख रहा है। नेपाल हमारा भाई, हाँ, अब पहले वाली भावना अब नहीं है।
पड़ोसी है। और बहुत
भारत अब नए, अब विदेश नीति की जो यहाँ परिस्थितियां उत्पन्न हुई है नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, तो हम किसी को अब छोटा और बड़ा नहीं समझते, हम बराबरी के भाव से, समभाव से।
जी,
नेपाल हमारा भाई हो सकता है, नेपाल कभी छोटा भाई हम नहीं समझते, या मालदीव हो या कोई भी देश हो, हम सभी पड़ोसी देशों को एक बराबर का समभाव वाला देश समझते हैं, अपना भाई समझते हैं। और नेपाल के साथ जो जो भावनात्मक संबंध है तो उसको बिहार के लोग ज़्यादा बखूबी महसूस करते हैं। छोटी सी भी चीज़ होती है तो जो सीमावर्ती इलाके के लोग हों, चाहे भारत के या नेपाल के, दोनों आहत होते हैं। थोड़ी देर के लिए भी अगर सीमा पर बंधन हो जाए तो दोनों को तकलीफ होती है। किसी का घर यहाँ है, किसी का बाजार वहाँ है।
किसी के परिवार वहाँ है, उनकी खेत यहाँ है, तो इस तरह के संबंध हैं।
अच्छे
और नेपाल के लोग भी भारत में अपने जो अर्थव्यवस्था का जो इनका इंटरेस्ट है उसको भी आराम से विस्तार देते हैं, कभी उसके लिए रोक टोक नहीं रही। तो भारत में नेपाल के लिए पूरा स्पेस है और नेपाल में भारत ने जो कंट्रीब्यूट किया है वो अब आने वाले समय में किसी देश की अगर कुदृष्टि भी हो जाए तो मुझे नहीं लगता है कि ये जो गठजोड़ है हमारा, जो पौराणिक ऐतिहासिक संबंध है, वो आगे आने वाले समय में भी मील का पत्थर साबित होगा। और हिमालय के तराई क्षेत्र के लिए, जो हिमालय क्षेत्र की सुरक्षा के लिए, संरक्षा के लिए, उसके पर्यावरण के दृष्टिकोण से, चूंकि नेपाल और भारत दोनों ही विस्तारवादी देश नहीं है, समभाव में रहने वाले देश हैं। इसके पीछे का एक दर्शन है, संस्कृति है, और कहें तो थोड़ा सा हिंदू जो सनातन धर्म की जो पृष्ठभूमि है, दोनों को एक करती है।
हम्म मुख्य ये है।
और दोनों तो जब यहां से चलते हैं तो पशुपतिनाथ भी जाते हैं, वो बनारस में भी जाते हैं, अयोध्या भी जाते हैं, दोनों देशों के लोग तो हम अमरनाथ भी जाते हैं, तो हम कहीं अगर पहुंचना चाहते हैं तो साथ पहुंचना चाहते हैं।
अमरनाथ भी जाते हैं।
और यहां सैटेलाइट और कुछ में अगर सामरिक दृष्टिकोण से एक बात और मैं कह दूं कि भारत और नेपाल के बीच जो संयुक्त सैन्य ट्रेनिंग साथ होती है, पिछले कई दशकों से चला आ रहा है। भारत नेपाल किसी अन्य देश के साथ जो संयुक्त सैन्य अभ्यास की परंपरा नहीं रही है, लेकिन भारत के साथ नेपाल की रही। एनडीए की जो ट्रेनिंग होती है, सीडीएस की जो ट्रेनिंग होती है, नेपाल के भी हमारे कैडेट वहां से क्वालिफाई होकर निकलते हैं। जो हमारे सिविल सर्विसेज एकेडमी है, चाहे सरदार वल्लभ भाई पटेल पुलिस एकेडमी हो या मसूरी का आईएएस ट्रेनिंग एकेडमी, वहां नेपाल के भी ब्यूरोक्रेट्स को ट्रेन किया जाता है।
निखिल भाई, हम लोगों को समय का भी ख्याल रखना होगा। आ, ये थे निखिल आनंद, जिन्होंने बताया कि कैसे भारत के प्रधानमंत्री के शानदार, जानदार और वजनदार कूटनीति और सियासी पहल की वजह से लगातार भारत नेपाल मैत्री संबंध अपने मजबूती की तरफ बढ़ रहा है। निखिल भाई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर अगले कार्यक्रम में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए विदा लेते हैं।